सो, अब हम बात करते हैं कि जो दो Canada के वीजे आए हैं भाई उनकी प्रोफाइल कैसी थी।
सो भाइयों आपको खोल के दिखाते हैं। देखो तीन तीनों जगह खोल के दिखा सकते हैं आपको।
इन भाई साहब को रिफ्यूजल क्यों दी गई है और इसको ये गलती आप ना करें, ठीक है। पांच पीपीआर रिक्वेस्ट आई है भाई, पांच पीपीआर रिक्वेस्ट। आप लोगों को मैं आप लोग भी भाई अगर कोई इवेंट बेस पर वीजा लेना चाहते हो तो आप लोग मेरे से जरूर कांटेक्ट करना।
ਸਿੱਖਿਆ ਸਟਰੀਟਾਂ ਤੋਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨੀ
So hey guys, so guys welcome back to the channel. So guys यार सबसे पहले भाई आप लोगों का तहे दिल से मैं thank you करना चाहता हूं। आप लोगों ने मुझे कहां से कहां पहुंचा दिया यार, सच्ची मैं आप लोगों का तहे दिल से thank you. आप लोगों ने मेरे पे भरोसा बनाया लेकिन मैंने भरोसा तोड़ा नहीं भाई आप लोगों का। इसकी बदौलत भाई आप देख सकते हो भाई एक वीज़ा न्यूजीलैंड का आया है, ठीक है, और पांच पीपीआर रिक्वेस्ट आई है भाई, पांच पीपीआर रिक्वेस्ट। आप लोगों को मैं बता दूं दो पीपीआर रिक्वेस्ट की मैंने स्क्रीनशॉट निकाल रखे हैं, ये देखो। और बाकी मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि आज का दिन 30 जनवरी 2024 मेरे लिए बहुत ही अच्छा रहा है भाई, कसम से भाई। आज 11 रिजल्ट आए हैं, मैं आपको बता दूं चार रिफ्यूजल हैं और ये चारों की चारों Canada से रिफ्यूजल है। और भाई पांच वीजे Canada के आए हैं और चार रिफ्यूजल है, पांच और चार नौ, और एक वीज़ा आया है न्यूजीलैंड का और एक वीज़ा आया है भाई शेनेगन का, जर्मनी का, ठीक है। और वो जो लड़की का वीज़ा आया है, जो जर्मनी का वीज़ा आया है, वो लड़की हमें कल एक video बना के भेजेगी भाई। हो सकता है कि मैं आपको video डाल दूं, शॉर्ट video डाल दूं, लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आपको याद है कल मेरे दो video धड़ाधड़ यूट्यूब ने डिलीट कर दिए। पहले video किया मतलब एक घंटे के अंदर अंदर उड़ा दिया, उसके बाद जो दूसरा video था वो देर रात या सुबह होते होते यूट्यूब ने डिलीट कर दिया, क्योंकि मैं भाई ऐसे वीज़े दिखा देता हूँ, ठीक है। आपको मैं बता दूं, अब आज के बाद भाई आपको किसी को भरोसा करना हो तो कर लेना, काम मैं अच्छा करता हूं। और दूसरी बात है भाई आप लोगों का सच्ची में तहे दिल से thank you है। मैंने कुछ कमेंट पढ़े थे जिसमें कुछ भाइयों ने बोला था कि आप जिनके वीज़े आते हैं या जिनके रिफ्यूजल आते हैं उनकी फाइल डिस्कस किया करो। ये मुझे तीन चार कमेंट, मुझे एक वैलिड कमेंट लगा, तो मैंने सोचा कि आज मैं शुरुआत करता हूं। सबसे पहले ये जो भाई पांच Canada के आज जो वीज़े आए हैं ना, इसमें से दो फाइलें मैं आपको आज डिस्कस करना चाहता हूं आप लोगों के साथ। मैंने इधर पूरा बना लिया है, तो भाई ये जो Canada, Canada इस वक्त भाई ऐसे वीजे दे रहा है। मैंने एक लड़के का कमेंट पढ़ा था कि भाई ये झूठ बोल रहा है, Canada ऐसे वीजे नहीं दे रहा। देखो भाई पहली बात तो ये है, मुझे किसी को प्रूफ नहीं करना है, आप लोगों को पता चल जाता है कि भाई ये बंदा सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, ठीक है। मैं फिर भी नॉर्मल फीस पर काम करता हूँ, मैंने हटके कुछ किसी से अलग काम किया है, ठीक है। मैंने पूरे इंडिया में एक हटकर काम किया है। एक मतलब मैं सोच रहा हूं कि यार ये इतना बिजन-, ये मतलब ये जो धंधा है ना इतना आ, मतलब इस लोग इसको इतना हेट करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि भाई एजेंट इतना इतना पैसा लूटते हैं, 20-20 लाख 25-25 लाख। भाई मैं आपको बता दूं, मैंने परसों चौथे हमारे दो यूएसए के वीजे आए हैं भाई, मैंने कितने रुपए लिए पता है उनसे? 20,000 रुपए लिए ओनली बस। वो बंदे है ना खुद मेरे यहाँ पर आए, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि वो हम video मत बनाना, हमारा कोई रीजन है भाई उनका, ठीक है। और मैंने कल की video में उनके वीजे भी दिखाए थे, लेकिन यूट्यूब ने मेरी video हटा दी। अगर आप लोगों को ये सारे वीजे जानना है, मैं आपको सारे वीजे शो किया करूंगा। आप लोग क्या करो, डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे व्हाट्सएप का लिंक है, जो व्हाट्सएप चैनल नहीं होते हैं, मैं वहां पर डाला करूंगा। मैं मेरे स्टेटस पर भी अपलोड करता हूं। और अगर आप लोगों को ये सारे वीजे जानने हैं जो यूएसए के आए हैं या जो Canada के हैं, मैं यूट्यूब की शॉर्ट video लगा देता हूं। वो शॉर्ट video डिलीट नहीं करता है यूट्यूब, मतलब कम करता है, ठीक है। यूट्यूब यहाँ video डिलीट कर देता है मेरे, अब तक मेरे 8 video डिलीट हो चुके हैं, ठीक है भाई। तो भाई आज मैं आपको बता दूं, ये देख लो, 4 पीपीआर रिक्वेस्ट मैं आपको स्क्रीन पर शो कर देता हूं, पांच सॉरी पांच पीपीआर रिक्वेस्ट मैं आपको शो कर देता हूं। ये 2 पीपीआर रिक्वेस्ट है भाई, आप लोग देख सकते हो, ये 2 पीपीआर रिक्वेस्ट है। अब मैं पीपीआर रिक्वेस्ट बता दिखा रहा हूं, कहीं ये भी ना उड़ा दे, ठीक है। इसके अलावा भाई ये कुछ वीजे हैं भाई जो कि पहले आए हुए हैं, इनके पासपोर्ट पे स्टिकर लगने गए हुए थे। आपको याद है कि मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया था कि 2 पीपीआर रिक्वेस्ट आई हुई हैं। तो भाई ये जो पहले के वीजे हैं, अब इसको ये मत समझ लेना कि भाई मैं रोज ही ये वीजे दिखा देता हूँ। इसमें से 2 वीजे लेटेस्ट में है, लेकिन आज मैं दो, दो वीज़ों की बात करूंगा, मैं उनके बारे में आपको बता दूं। सबसे पहले मैं आज आपको एक Australia का रिफ्यूजल है उसकी बात करूंगा, और 2 Canada के वीजे आए हैं मैं उसकी बात करूंगा, ठीक है। ये तो न्यूजीलैंड का वीज़ा है। आप लोगों में से बहुत सारे लोग थे, ये एक Australia की रिफ्यूजल आई है और इस बंदे की कैसी प्रोफाइल थी और किस वजह से रिफ्यूजल आई है, हम इसके बारे में बात करेंगे। और 2 Canada के वीज़े आए हैं। मैं आपको फिर बता दूं, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि Canada के वीज़े इन दिनों कैसी प्रोफाइल पर आ रहे हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा लोगों का क्वेश्चन है भाई। देखो भाई, किसी बंदे का Canada का अगर सपना है ना, अगर 1-2 कंट्री ट्रेवल्ड है या फ्रेश पासपोर्ट है, कसम से यार पहले मैं फ्रेश पासपोर्ट वालों को ना सीधा बोल देता था कि वीज़ा नहीं आएगा, लेकिन कसम से यार ये जो 30 दिन में जो मतलब सॉरी मेरे मुंह से <laughs> वो, निक, वो पंजाबी हूं ना तो भाई वो पैंचो वाला निकल गया, सॉरी भाई। सच बता रहा हूँ, इतने भाई एक बंदे की वीजा आया है भाई, एक बंदा है इस वक्त यूपी से, बंदे की भाई बाईस हजार रुपए सैलरी है, कोई कंट्री ट्रेवल नहीं है भाई, Canada ने वीजा दे दिया उस बंदे को। भाई मेरे दिमाग के फरकच्चे उड़ गए भाई कसम से। और जब उस बंदे ने मेरे से दो सौ रुपये डालकर बात करी थी ना, तब मैंने उसको एक बात बोली थी कि भाई हम, मैं आपका वीज़ा नहीं आएगा, नहीं आएगा, क्लियर कट क्रॉस बोला था मैंने उसको। उसने बोला कि सर आप डालो, मेरे पास ऑप्शन नहीं है। मैंने उसको बोला था कि रिफ्यूजल आया था तेरी जिम्मेदारी है, बोला ठीक है भाई। यार उसका वीज़ा आ गया यार, हालांकि मुझे बहुत खुशी है, लेकिन मुझे अच्छा लगता है कई बार यार भाई जब मैं रॉन्ग हो जाता हूँ ना। देखो भाई मैं रिस्क नहीं लेता, मैं दिन में साठ बच्चों से बात करता हूँ, लेकिन मैं सिर्फ पाँच या छः वीजे ही उठाता हूँ। मैं चाहूँ ना एक दिन में पंद्रह से बीस वीजे उठा सकता हूँ। मुझे भाई ठगी का पैसा नहीं चाहिए। एक चीज और बता दूं, बहुत लोग भाई बार बार कमेंट करते हैं कि भाई मेरे से कमेंट, मेरे से कांटेक्ट कैसे करना है, मेरे, मेरा एड्रेस क्या है। भाई देखो पूरा video देखा करो, मेरी रिक्वेस्ट है। अगर किसी भाई को मेरे से बात करनी है, ये मेरा फोन पे का क्यूआर कोड है, ये मेरा गूगल पे का क्यूआर कोड है, ठीक है। मेरी दो सौ रुपये बात करने की फीस है। फीस मैंने इसलिए रखी है कि भाई देखो मेरा टाइम बहुत कीमती है, मेरी आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, इसको नेगेटिव में मत लिया करो। देखो भाई किसी को अगर वीज़ा, जहां लोग आप लोग दस दस लाख दे रहे हो, वहां आपका दो सौ रुपये से क्या ही हो जाएगा यार। इस दो सौ रुपये से ना एक तो मुझे ये पता चल जाता है कि ये बंदा टाइम पास नहीं कर रहा है, बस इतनी सी ही बात है और कोई बात नहीं है भाई। प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है, इसको अदरवाइज मत लो। दो सौ रुपये आपको डालकर ये वाले व्हाट्सअप नंबर पर आपको स्क्रीनशॉट डालना है और जल्दबाजी नहीं करनी है। ये लड़का इस वक्त यूके में है, ये लड़का आपको मेरा नंबर देगा और आपको एक टाइमिंग देगा, उस टाइम को आपने मुझसे कॉल करनी है, मुझे कॉल करनी है आपने, ठीक है। और अगर कॉल वेटिंग पर आ रहा है तो थोड़ा सा सब्र करना है। कोई भाई अगर कॉल नहीं कर पाया, मुझे जो टाइम दिया हुआ है, तो आप आगे पीछे कर लिया करो, कोई बात नहीं है। अगर मेरा कॉल वेटिंग पे आ रहा है तो थोड़ा वेट कर लिया करो, ठीक है। चलिए अब मैं टाइम नहीं खोटी करता हूँ। सबसे पहले भाई ये जो बंदा है इसका नाम नहीं लूंगा मैं, जिसकी भी रिफ्यूजल है, ठीक है। अभी अपने डिस्कस कर लेते हैं कि इन इन भाई साहब को रिफ्यूजल क्यों दी गई है और इसको ये गलती आप ना करें, ठीक है। सबसे पहले भाई मैं आपको बता दूं, ये जो बंदा है ये बंदा पंजाब से ही है और ये बंदा चार कंट्री ट्रेवल्ड है। दुख इस बात का है कि चार कंट्री ट्रेवल होने के बावजूद इस बंदे का वीज़ा रिफ्यूज हुआ है। सिर्फ भाई दो गलतियां हैं, मैं आपको बता देता हूं। देखो भाई पहली गलती इस बंदे की एम्बेसी ने क्या निकाली है। देखो भाई आपको मैं एक चीज़ बता दूं, कभी भी आप आईटीआर भरो ना, और मैं ये हर video में बोलता हूं कि जब भी आप आईटीआर भरो आपकी आईटीआर, जो आपकी आईटीआर होती है, जो कंप्यूटेशन चार्ट होता है, वो आपकी स्टेट बैंक स्टेटमेंट के साथ मैच करना चाहिए। अब वो कैसे मैच करेगा मैं आपको बताता हूं। मान लो मेरी 60 लाख की अगर टर्नओवर है, मतलब टर्नओवर का मतलब होता है कि कितना पैसा आपके खाते में गया और निकला है, ठीक है, वो पैसा कितना है, वो पैसा जब आपका सीए देखेगा, वो पैसा देखकर आपका सीए आपको बताएगा कि सर आपका इतना लेन देन हुआ है, इसके अकॉर्डिंग आपकी आईटीआर इतनी बनेगी। हम क्या कर रहे हैं, हम लोग क्या करते हैं कि सीए को फोन करते हैं कि भाई मेरी चार निन्यानवे की आईटीआर भर दो, मुझे टैक्स नहीं भरना है, मेरी चार नब्बे की भर दो, ठीक है भाई। अब देखो एम्बेसी भी देख रही है कि भाई सबकी आईटीआर चार नब्बे, चार निन्यानवे, चार सतासी, ऐसा कैसे पॉसिबल है। अब इस बंदे की क्या हुई, एम्बेसी ने इसमें गलती क्या निकाली कि भाई जो आपकी आईटीआर है और जो आपके खाते के अंदर पैसा पड़ा है वो आपका पैसा, मतलब वो, वो फंड, मतलब उन्होंने ये बोला है कि मतलब वो सीधा सीधा नहीं बोलते ना, वो उलझा के बोलते हैं कि भाई आपका इस कॉन्टेक्स्ट में आपकी आईटीआर जिस कॉन्टेक्स्ट में है उस कॉन्टेक्स्ट में आपका जो फंड नहीं है, आप इकोनॉमिकली लो हो, ठीक है। अब ये चीज भाई इसका मैटर आप कैसे समझोगे, सरकमचांस वीक है। अब देखो भाई कई बार क्या होता है ना, कई बार क्या होता है कि जो हमारी स्टेटमेंट होती है ना भाई, स्टेटमेंट पर सारा वीजा टिका होता है, कुछ परसेंट 40-50% जो आपका वीजा होता है वो आपकी आईटीआर और आपकी बैंक स्टेटमेंट पे टिका होता है, ठीक है। वो कैसे मैं आपको बता देता हूं। अगर आपके खाते के अंदर बढ़िया तरीके से लेन देन हुआ है जो एम्बेसी को समझ आ रहा है तो आपको वीजा मिल जाएगा। अब इस बंदे की गलती क्या है, इस भाई साहब के अकाउंट के अंदर जो टर्नओवर है इसकी, मैं सीधा सीधा बता रहा हूं इसकी गलती कहां हुई है इस बंदे से। भाई इस भाई साहब की एक साल की जो टर्नओवर है ना वो 3 करोड़ के आसपास है, और इस बंदे ने आईटीआर कितनी भरी है पता है, 5 लाख से नीचे। अब एम्बेसी ने सीधा सीधा बोला है कि भाई आपकी आईटीआर, आपकी कम, मतलब आपका बैंक बैलेंस, मतलब आपकी जो आईटीआर है वो सही नहीं है, मतलब आपका, मतलब उनका कहने का मतलब आप समझ सकते हो। एम्बेसी का सीधा सीधा कहने का मतलब था कि आपकी आईटीआर आपका बैंक बैलेंस रिलेट नहीं कर रहा है, ठीक है। तो भाई आप अपनी बैंक स्टेटमेंट अपने सीए से चेक करा के फिर आप अपनी आईटीआर फिल किया करो। अब मैं आपको इनकी फाइल बता देता हूं, इन भाई साहब की गलती कहाँ हुई। इनके बैंक, इनकी जो टर्नओवर थी वो 3 करोड़ के आसपास थी और इनकी जो आईटीआर थी वो 4,99,000 की थी। मैंने भी इनको जब ये पूछा कि भाई आपने वीज़ा किससे लगाया, क्या उस बंदे ने आपकी चेक करी या नहीं करी, तो भाई उन्होंने बोला कि भाई नहीं चेक करी। देखो भाई यहाँ मैं उसकी भी गलती नहीं निकालूंगा, अगर मैं भी होता तो मैं भी भाई इतना नहीं चेक करता। हम तो 6 महीने की बैंक स्टेटमेंट लेते हैं, मैं तो ये देखता हूँ कि लेन देन ज़्यादा बड़ी तो नहीं है। अब एक चीज़ और बता दूं, इस बंदे के खाते के अंदर पैसे भी भाई है ना ऐसे जैसे, जैसे मतलब इसकी सीधा सीधा है कि जो इसकी स्टेटमेंट थी वो लग नहीं रही थी कि इसका जो ये बिजनेस है वो इस बिजनेस की टर्नओवर थी। अब मैं इनका बता देता हूँ, इन भाई साहब का क्या था, इनके दो बिजनेस थे। एक बिजनेस था इनका कि इनकी एक शॉप थी, वो जो बर्तन होते हैं ना, बर्तन वाली शॉप थी, मतलब आप ये कह सकते हो कि बर्तन भंडार के नाम से आगे इनका नाम लगता है। तो सीधा सा मतलब है भाई, इनकी जो बैंक बैलेंस था और इनकी जो स्टेटमेंट थी वो आईटीआर के साथ मैच नहीं कर रही थी। यानी कि सीधी सीधी बात है कि जो भाई इनका टर्नओवर था वो उसके अकॉर्डिंग इनकी आईटीआर ज़्यादा बनती थी। एम्बेसी को पता चल गया, एम्बेसी ने लिखा कि भाई आपकी जो आईटीआर है वो आपके फंड के साथ रिलेट नहीं कर रही है, ठीक है। अब ये बात हो गई, ये तो रिफ्यूजल हो गया इसका। सो अब हम बात करते हैं कि जो दो Canada के वीजे आए हैं भाई उनकी प्रोफाइल कैसी थी। भाई ये यहाँ पर आप लोग ध्यान देना, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है भाई। अब आप लोगों का सबका सपना, जिन भाइयों का Canada जाने का सपना है भाई, ये बहुत ही अच्छा टाइम है भाई। मुझे नहीं समझ में आ रहा है भाई ऐसी ऐसी प्रोफाइलों पर वीजे आ रहे हैं या हम काम अच्छा कर रहे हैं। सच बता रहा हूं मैं भाई, कसम से। अब मैं आपको दो फाइलें बता रहा हूं। एक फाइल तो मैंने बता दी कि भाई जिस बंदे की बाईस हजार रुपये सैलरी थी, कोई भी कंट्री ट्रेवल नहीं था, उस बंदे के खाते में एक अच्छी चीज़ थी, हर महीने बाईस हजार रुपये आ रहा था और तीन लाख रुपए पहले पड़ा हुआ था, पाँच हजार से सात हजार वो बंदा निकाल रहा था, बाकी वो बंदा मतलब यूज कर रहा था। अब मैं आपको एक बात बता दूं, देखो भाई अगर रूल के अकॉर्डिंग देखें तो भाई बाईस हजार अगर वो बंदा मंथली कमा रहा है ना, तो भाई उसकी जो टर्नओवर, उसकी जो एनुअल इनकम कितनी बनती है मैं आपको बता देता हूं। मुश्किल से मुश्किल उसकी तीन लाख से नीचे की बनेगी, ठीक है। अमूमन यहाँ पर Canada एम्बेसी, Australia एम्बेसी, कोई भी एम्बेसी वीज़ा रिफ्यूज कर देती है ये बोलकर कि भाई यूके खासकर ऐसी प्रोफाइल पर वीज़ा रिफ्यूज कर देता है। उनको यूके को ये लगता है, Canada, यूके, हर एम्बेसी को कि भाई अगर इस बंदे की तीन लाख रुपए एनुअल इनकम है और ये Canada या यूके में घूम घूमने में दो लाख रुपए खर्च कर रहा है तो ये अपने नौ महीने की इनकम मतलब खर्च कर देगा। और जब इन भाई साहब से मेरी पहली बार बात हुई थी तब मैंने इनको यही एग्जाम्पल दिया था कि आप अगर तीन लाख रुपए से भी नीचे कमा रहे हो तो आपका तो Canada या यूके बन ही नहीं सकता। उन्होंने बोला कोई बात नहीं, मेरे पास सेविंग पड़ी है, और इनके पास दो लाख की एफडी थी। अब जिन भाई साहब का वीज़ा आया है Canada का, भाई बाईस हजार रुपये सैलरी है, दो लाख की एफडी थी, और इनकी जो वाइफ है वो ब्यूटी पार्लर का काम करती है, उसका भी हमने साथ में अटैच किया था कि भाई इनकी जो वाइफ है वो चार लाख रुपए कमा रही है ब्यूटी पार्लर से, ठीक है। और इनकी वाइफ के पास पचास हजार की एफडी थी और सेविंग जो थी इन दोनों के पास मिला के वो साढ़े बारह लाख रुपए थी, ठीक है। इनके पास साढ़े छह लाख रुपए थे, इनकी वाइफ के पास भाई पाँच लाख कुछ थे, यानी कि दोनों के मिला के बारह लाख के आसपास पैसा बनता था, ठीक है। और इनके पास भाई कोई ट्रैवल हिस्ट्री तो थी नहीं भाई, ये एक ऐसी प्रोफाइल पर वीज़ा आया है जहां पर मेरे दिमाग के भाई बिल्कुल फ्यूज उड़ गए। दूसरा जो बंदा है यहाँ पर, जो दूसरी प्रोफाइल है वो है सोना राम जी की। सोना राम जी की प्रोफाइल मैं बता देता हूँ, इनकी चालीस हज़ार रुपये सैलरी है और ये अपने एक दोस्त की कंपनी से सैलरी डलवा रहे थे, काम भी वहाँ करते थे थोड़ा बहुत, और ये दुबई ट्रेवल्ड है, दो तीन बार ट्रेवल्ड है, एक ही कंट्री ट्रेवल्ड है दुबई में, ठीक है। और इनके खाते में जो पैसा था वो चार लाख अस्सी हज़ार रुपये इनके खाते में फंड था। और वाइफ इनकी हाउस वाइफ है, एक बच्ची है जो दादा दादी के पास ये छोड़ के जा रहे हैं। भाई ये प्रोफाइल है, वाइफ इनकी कोई कंट्री ट्रेवल नहीं है और Canada ने इनको वीज़ा दे दिया, ठीक है भाई। अब भाई देख लो आपके सामने कैसी कैसी प्रोफाइलों पर वीज़े आ रहे हैं। और सेम मैं आपको बता दूं, एक वीज़ा और आया है Canada का, वो वीज़ा आया है इवेंट बेस पे, मैं आपको दिखा देता हूं। ये जो वीज़ा है भाई ये आया है इवेंट बेस पर। आपको मालूम होगा कुछ दिन पहले मैंने एक video डाला था, मैंने आप लोगों को बोला था कि Canada और Australia के अंदर बहुत बड़े लेवल पर एक इवेंट हो रहा है, मैंने आप लोगों को बोला था। और ये इवेंट हर साल होते रहते हैं, हर महीने होते रहते हैं। Australia और Canada, भाई आप कोई भी कंट्री उठा के देख लो, इवन इंडिया के अंदर भी हर दूसरे तीसरे दिन इवेंट होते रहते हैं, बहुत प्रकार के इवेंट होते हैं। तो मैंने आपको याद होगा कुछ दिन पहले एक video बनाया था, ये एक इवेंट बेस पे एक वीज़ा आया है, आप लोग देख सकते हो Canada का। और ये जो लड़का है ये दो से तीन ये तीन कंट्री ट्रेवल्ड है। हमने बहुत अच्छी तरीके से मेहनत की भाई और ये वीज़ा आ गया इवेंट बेस पर, ठीक है। तो भाई आप लोग भी भाई अगर कोई इवेंट बेस पर वीज़ा लेना चाहते हो तो आप लोग मेरे से ज़रूर कांटेक्ट करना। Australia और Canada के अंदर अभी बहुत बड़े लेवल पर इवेंट हो रहे हैं, इवेंट की आपको टिकट खरीदनी है और कुछ नहीं करना है, ठीक है भाइयों। तो भाइयों आज की video में इतना ही, अगर कुछ रह गया हो तो सबसे पहले तो मैं भाई आपको बता दूं, आप लोगों को आज जितने वीज़े आए हैं मैं सारे के सारे वीज़े आपको स्क्रीन पर शो कर देता हूं भाई, आप लोग देख सकते हो मेरी स्क्रीन पर।
सो भाइयों आपको खोल के दिखाते हैं, देखो तीन, तीनों जगह खोल के दिखा सकते हैं आपको, बट एक बार हम आपको इधर खोल के दिखाते हैं। चलो जी करण जी खोलिए। ये देखो हम यहाँ पर हाइड कर देंगे किसी का अकाउंट, वैसे तो पासपोर्ट हाइड होता है, तो चलिए यहाँ से दिखा देते हैं। ये आ गया, ये देखो जी, पहले आपको फाइलें दिखा देते हैं सुखा राम और संपू देवी, और ये भी दिखा देते हैं फाइल कब लगी थी, ये थोड़ा हम हाइड कर देंगे। तो ये लीजिए जनाब, ये फाइल लगी थी जी सत्रह जनवरी को, आपको मैं दिखा देता हूँ, वेट करो ऊपर करो। ये देखो दो जनवरी को ये फाइल लगी थी।
और 30 जनवरी देखो भाई आज की डेट है और ये आ गई ओरिजिनल पासपोर्ट रिक्वेस्ट। ये हम आपको डाउनलोड करके दिखा देते हैं, डाउनलोड करो भाई। तो ये देख सकते हो, निकालना, हाँ। अब एक और अकाउंट खोल के दिखाते हैं अब हम आपको। ये लो जी, ये आ गया जी। सो ये देख सकते हो, ये 30 दिसंबर को फाइल लगी थी और ओरिजिनल पासपोर्ट रिक्वेस्ट, ये वीज़ा कल आ गया था लेकिन हमें आज पता चला है क्योंकि ये सुबह सुबह आया है। तो आप लोग देख सकते हो भाइयों। तो एक और दिखा देते हैं आपको, ये आ गया मिस संपू देवी का। तो ये देख सकते हो आप, संपू देवी का भी हम आपको दिखा देते हैं कि 2 जनवरी को फाइल लगी थी और ओरिजिनल पासपोर्ट रिक्वेस्ट 30 जनवरी यानी कि आज आया है। और बायोमेट्रिक इनके भी आ, शायद दो कोई लेटर आ गया था, शायद ऐसा कुछ था।
सो गाइस टाइम बहुत जाएगा, मैं आपको यहाँ पर पांचों बंदों की अलग अलग दिखा सकता हूँ, लेकिन टाइम बहुत ख़राब हो रहा है, इसलिए मैं अब इस video को ख़त्म करता हूँ। किसी और दिन आपको मैं दिखा दूँगा। ओके गाइज, मैं आप लोगों को बता दूं, मैं अब किसी का भी पासपोर्ट लेके ऐसे वीज़ा नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि भाई सारा यूट्यूब video हटा देता है, सारी मेहनत पर पानी फिर जाता है। इससे पहले वाली video भाई साढ़े चार की घंटे की मेहनत थी मेरी, जो कल एक video आई थी ना, अब मुझे पता है ये video भी कल आएगी। आज 30 जनवरी है, अभी रात के एक बज गया है शायद, सॉरी इकतीस जनवरी हो गई है। बट मैं आपको बता दूं यार, मेहनत बहुत लगती है जब हम किसी का ऐसे वीज़ा दिखाते हैं तो यूट्यूब video हटा देता है, इसलिए भाई बुरा मत मानना। आज के बाद मैं वीज़े दिखाऊंगा अभी तो भाई थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके दिखा दूंगा, आप लोग समझ जाना, ठीक है भाइयों। तो भाई आज के video में इतना ही, मिलेंगे आपको एक नई video में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।